महान विद्वा एक मन रंजब का एक दिन एक विद्वान ने अपनी पत्नी से हल्वा बनाने का पत्नी ने खूब काजू बादाव डार को 32 स्वाधिस हल्वा पकाजू और विद्वार को देखा विद्वान ने आदे से लगा हुआ खूब मजे ने करका और बाती कर रसूई में ठख कर रहती है आदी रात पर जब विद्वान और उसकी पत्नी बेज्रूम में थे हैं तो विद्वान कुछ सोच रहा था उसकी पत्नी उसके बगल देश रही थी विद्वान ने अपनी पत्नी को ज़़ाया का उठो बात्वान मेरे दिमार में एक महान विचारा है क्या मैं पूछ सकती हैं कि वो महान विचार क्या है वो बाकी को बचा हुआ हल्वा लागों तो मैं तुमको बचाता हूं कि वो महान विचार क्या है पत्नी तुरंती रशुई से वो बाकी बचा हुआ हो लगा विजवान ने तुरंती अभगा कर प्लेट खाली करें पत्नी खा अब तो आपकी प्लेट में बाकी का अलवा भी जा चुआ अब तो बता दिये कि वो महान दुचा ता विजवान में मुश्कुलाद कहा वो महान दुचा था कि दिन के समय पकाए गए और खाए गए हालों के बाकी बचे हुए इस्टे को बिना खाए रात को कभी भी नहीं सोना चाहिए बहुत बच्चुआ करता कि बाकी बाक्या चाहिए